हेलो दोस्तों, मेरा नाम है अखिल और आज के इस वीडियो में हम TRIANGLE से PART-6 करेंगे। इसमें हम क्वेश्चन नंबर 76 से स्टार्ट करेंगे। तो देखो, इसमें पहला क्वेश्चन क्या दिया है, दी गई आकृति में ए सी बड़ा है ए बी से, तो जो भुजा ए सी है वो बड़ी है ए बी से। आगे दिया है तथा कोण ए का समद्विभाजक ए डी है, जो कि मुझे इसमें दिया है, तब निम्नलिखित में से सही कथन कौन सा होगा ये मुझे निकालना है। तो देखो, मैंने TRIANGLE की पहली प्रॉपर्टी में आपको बताया होगा कि जो भुजा बड़ा होगा उसके सामने वाला कोण भी बड़ा होता है और जो भुजा छोटी होगी उसके सामने वाला कोण भी छोटा होता है। तो इसमें मुझे स्टार्टिंग में दिया है कि जो भुजा ए सी है वो बड़ी है ए बी से, तो ए सी के सामने कौन सा वाला कोण है, ए सी के सामने अब ये वाला कोण है, यानी मैं यहाँ पर लिख सकता हूँ कोण ए डी सी बड़ा होगा किससे, ए बी के सामने कौन सा कोण है, कोण ये वाला है, या ए डी बी में लिख सकता हूँ कोण ए डी बी। तो जो ए डी सी की वैल्यू होगी वो बड़ी होगी ए डी बी से, तो मतलब कौन सा हमारा आंसर होगा, सी वाला हमारा आंसर होगा। ठीक, तो इस प्रकार से इसको सॉल्व कर सकते हैं। अब देखो इसमें अगला क्वेश्चन क्या दिया है, त्रिभुज ए बी सी में कोण बी 35 डिग्री है, ये मुझे दिया है 35 डिग्री है, कोण सी 65 डिग्री है, ये 65 डिग्री है, तथा कोण B A C, B A C का अर्धक बी सी को एक्स पर काटता है। इसका अर्धक मतलब इसका जो कोण है वो दो बराबर भागों में बटेगा। तो अगर ये कोण ए है तो ये ए बाई टू होगा और ये भी ए बाई टू होगा। तो देखो सबसे पहले हम यहाँ से ए की वैल्यू निकालेंगे, क्योंकि त्रिभुज के अंतःकोणों का योग 180 के बराबर होता है। तो अगर मैं TRIANGLE ए बी सी में देखता हूँ तो दो कोणों की वैल्यू मुझे दी है, एक 65 है एक 35 है, तो इनको जोड़ेंगे तो ये होगा 110 के बराबर। तो 110 को 180 में से माइनस कर दो, ये हो जाएगा 70 डिग्री। अब फिर इसका भी हाफ करना है तो ये हो जाएगा 35 डिग्री, यानी ए बाई टू की वैल्यू हो जाएगी 35 डिग्री। यहाँ पे भी होगा 35 डिग्री। अब मुझे क्या निकालना है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य होगा। तो इसमें दिया है A X, B X, C X, यानी भुजाएं मुझे दी हैं, तो ए एक्स, बी एक्स और सी एक्स। तो देखो मैंने आपको पिछले वाले क्वेश्चन में भी बोला था कि जो कोण बड़ा होगा उसके सामने वाली भुजा भी बड़ी होगी, या जो भुजा बड़ी होगी उसके सामने वाला कोण भी बड़ा होगा। तो यहाँ पे सबसे बड़ा कोण कौन सा है, 65 डिग्री ये वाला है, तो इसके सामने वाली भुजा सबसे बड़ी हो जाएगी, यानी ए एक्स सबसे बड़ी भुजा है। बाकी जो भी भुजाएं होंगी इससे छोटी ही होंगी। मतलब देखो ए एक्स सबसे बड़ा कहाँ पे है, यहाँ पे है, मतलब ए वाला हमारा आंसर होगा। अब देखो बुक में आंसर सी दिया है बट सी नहीं होगा, आप यहाँ पे देख रहे होंगे सबसे बड़ा कौन सी है, मतलब इसके सामने वाली भुजा ही सबसे बड़ी होगी, तो ए हमारा आंसर हो जाएगा। अब देखो अगला क्वेश्चन क्या दिया है, त्रिभुज ए बी सी में भुजा बी सी पर कोई बिंदु डी हो, कोई बिंदु डी है ये वाला है, तो निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य होगा। तो यहाँ पे देखो क्या दिया है, A D, right hand side में मुझे ऑप्शन में ए डी ही दिया है, मतलब ये वाला ऑप्शन मुझे दिया है। और एक चीज़ मैंने आपको दूसरी प्रॉपर्टी इसमें बताई होगी कि किसी भी त्रिभुज में दो भुजाओं का जो योग होता है तीसरी भुजा से बड़ा होता है। तो अगर मैं इसमें TRIANGLE बी ए डी को लूँ, TRIANGLE बी ए डी, तो इसमें मैं लिख सकता हूँ बी ए डी, ये वाला लिखा मैंने, ठीक है। तो इसमें मैं लिख सकता हूँ कि दो भुजाओं का योग, मतलब अगर मैं इन दोनों भुजाओं को लेता हूँ A B plus B D, इनका जो योग होता है वो तीसरी भुजा से बड़ा होगा, बड़ा होगा तीसरी भुजा कौन सी होगी, ए डी। इसी प्रकार से अगर मैं ये वाले TRIANGLE को लेता हूँ ए डी सी, तो इसमें दो भुजाएं, मतलब अगर मैंने A C plus D C लिया तो इनका योग किससे बड़ा होगा, तीसरी भुजा जो बची मतलब ए डी से बड़ा होगा। अब इनको जोड़ दो तो कितना हो जाएगा, यहाँ पे होगा A D plus B D plus A C plus D C, बड़ा होगा किससे, देखो ये भी जोड़ेंगे तो एक ये है एक ये है, तो यहाँ पे हो जाएगा टू ए डी। अब देखो यहाँ पे मैं जो बी डी है और जो डी सी है, बी डी और डी सी, इसको क्या लिख सकता हूँ, इसको बी सी पूरा लिख सकता हूँ, तो इनकी वैल्यू हो जाएगी बी सी। तो यहाँ पे मैं लिखूँगा A D plus B C plus A C, ये बड़ा हो जाएगा टू ए डी से, ठीक है। तो देखो ये कहाँ पे है, ऑप्शन डी में है, मतलब डी वाला हमारा आंसर होगा, ठीक। तो इस प्रकार से इसको भी सॉल्व कर सकते हैं। अब देखो अगला क्वेश्चन क्या दिया है, दी गई आकृति में ए बी बड़ा है ए सी से, जो ए बी है वो बड़ा है ए सी से। आगे दिया है तो निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य होगा। तो आप यहाँ पे देख रहे होंगे कि सबसे बड़ा ये वाला है और कंपैरिजन किस में करना है, ए बी और ए डी में। तो देखो सबसे बड़ी भुजा ए बी है, तो बाकी जितनी भी भुजाएं होंगी इससे छोटी ही होंगी, तो देखो जो ए डी होगा ये भी इससे छोटा होगा, मतलब सी वाला हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक। इसी प्रकार से देखो अगला क्वेश्चन कौन सा दिया है, दिया गया त्रिभुज ए बी सी में यदि जो एंगल ए है वो बड़ा है एंगल बी से, जो एंगल ए है वो बड़ा है एंगल बी से, तो निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य होगा। तो जो कोण बड़ा होगा उसके सामने वाली भुजा बड़ी होगी, तो इसके सामने वाली भुजा है सी बी या बी सी, तो जो कोण ए है या जो भुजा बी सी है वो बड़ी होगी किससे, कोण बी के सामने कौन सी भुजा है ए सी, तो बी सी बड़ी होगी ए सी से, मतलब कौन सा हमारा आंसर, बी वाला हमारा आंसर। अब देखो अगला क्वेश्चन क्या दिया है, दिए गए त्रिभुज ए बी सी में दिया है कि जो ए बी है वो बड़ा है ए सी से, ए बी बड़ा है ए सी से। आगे दिया है यदि कोण बी तथा कोण सी के अर्धक क्रमशः बी ओ तथा सी ओ हैं, कोण बी और कोण सी के अर्धक, अर्धक मतलब दो बराबर भागों में बांटने वाले, तो ये सी है तो ये भी सी बाई टू होगा, ये भी सी बाई टू होगा, ये बी बाई टू होगा और ये बी बाई टू होगा। तो क्रमशः बी ओ तथा सी, बी ओ तथा सी ओ हैं परस्पर ओ पर मिले तो निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य होगा, तो बी ओ और ओ सी। तो देखो मैं क्या कर सकता हूँ, स्टार्टिंग में मुझे दिया है कि जो भुजा ए बी है वो बड़ी है ए सी से, ए बी बड़ी है ए सी से, तो ए बी के सामने कौन सा कोण है, कोण सी है, मतलब जो कोण सी होगा वो बड़ा होगा ए सी से, तो ए सी के सामने कोण बी है, और अगर मैं इसका हाफ भी करता हूँ तो हाफ भी बड़ा हो जाएगा। तो देखो जो कोण सी है, सी बाई टू है, इसके सामने कौन सी भुजा है, अब ओ बी है, तो मतलब जो भुजा ओ बी होगी वो बड़ी होगी बी बाई टू के सामने कौन सी भुजा है, ओ सी है, तो ओ सी से, तो जो ओ बी है वो बड़ा होगा ओ सी से, तो कौन सा वाला है, ए वाला है, मतलब यही हमारा आंसर होगा। इसी प्रकार से देखो अगला क्वेश्चन क्या दिया है, त्रिभुज ए बी सी के अभ्यंतर में कोई बिंदु ओ है, तो कोई त्रिभुज मैंने बना दिया इस प्रकार से ए बी सी, तो इस, इसके अभ्यंतर मतलब बीच में कहीं पे भी ले लो, इसके अंदर होना चाहिए। तो अगर मैं यहाँ पे लेता हूँ तो कोई बिंदु ओ है, ठीक है, तब निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही होगा ये मुझे निकालना है। तो अगर मैं इन तीनों को मिलाता हूँ, यहाँ पे ओ होगा ये, ठीक है, इन तीनों को मिलाता हूँ तो तब क्या होगा, O A, O A, O B, O B और ओ सी, इनमें बड़ा होगा छोटा होगा ये मुझे निकालना है। तो देखो अगर मैं स्टार्टिंग में ये वाले TRIANGLE को लेता हूँ, TRIANGLE ए ओ बी को अगर मैं लेता हूँ, तो मैंने क्या बोला था कि दो भुजाओं का जो योग है तीसरी भुजा से बड़ा होता है। तो अगर मैं इसमें ये वाली दो भुजाएं लेता हूँ स्टार्टिंग में, O B plus O A, तो ये बड़ा होगा किससे, तीसरी भुजा ए बी से। इसी प्रकार से अगर मैं ये वाले TRIANGLE में देखता हूँ तो ओ ए प्लस ओ सी ये बड़ा होगा ए सी से, और लास्ट में ये वाले TRIANGLE में अगर मैं देखता हूँ तो यहाँ पे होगा O B plus O C, ये बड़ा हो जाएगा बी सी से। अब इन तीनों को जोड़ दो तो देखो ओ बी दो बार आ रहा है, ओ ए भी दो बार आ रहा है, ओ सी भी दो बार आ रहा है, तो यहाँ पे टू कॉमन ले लो तो O B plus O A plus O C ये बड़ा हो जाएगा किससे, इन तीनों को जोड़ दो A B plus A C plus B C. तो अगर मैं दो को नीचे लेके आता हूँ तो यहाँ पे बटे में हो जाएगा, तो O A O B O C या O B O A O C एक ही बात है। तो ये हो जाएगा half of A B plus B C plus C A, मतलब बी वाला हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से हम इसको सॉल्व कर सकते हैं। अब देखो अगला क्वेश्चन क्या दिया है, त्रिभुज ए बी सी तथा त्रिभुज डी ई एफ में यदि बी सी बराबर हो ई एफ के, बी सी बराबर हो ई एफ के, ठीक है, ए सी बराबर हो डी एफ के, ए सी बराबर डी एफ के, तो त्रिभुज ए बी सी सर्वांगसम, देखो ये सर्वांगसम का साइन मैंने आपको बताया था, सर्वांगसम होगा डी ई एफ के तभी होगा जबकि, कब होगा, देखो सर्वांगसम की तीन मिनिमम प्रॉपर्टीज मैंने आपको बताई थी, पहली है एस एस एस, दूसरी है एस ई एस और तीसरी थी ए एस ए। तो इसमें देखो दिया है कि दो भुजाएं बराबर हैं, एक ये वाली भुजा और एक ये वाली भुजा, दोनों बराबर हैं, तो मतलब दो भुजाएं ये वाली, तो दो भुजाएं अगर बराबर हैं तो उनके बीच वाला जो कोण है, क्योंकि ए इसमें बीच में आ रहा है तो इनके बीच का जो कोण है वो बराबर होना चाहिए। तो इन दोनों भुजाओं के बीच में तो ये आ रहा है, इसी प्रकार से इसमें भी ये आ रहा है, तो मतलब जब कोण सी बराबर होगा कोण एफ के तभी ये सर्वांगसम हो सकते हैं, मतलब कौन सा हमारा आंसर हो जाएगा, सी वाला हमारा आंसर होगा, ठीक। तो इस प्रकार से हम इसको भी सॉल्व कर सकते हैं। अब देखो अगला क्वेश्चन क्या दिया है, त्रिभुज ए बी सी तथा त्रिभुज डी एफ में यदि कोण बी बराबर हो कोण ई के, जो कोण बी है वो कोण ई के बराबर है, कोण सी कोण एफ के बराबर है, तो ए बी सी सर्वांगसम होगा डी एफ के तभी होगा जबकि, तो मैंने आपको प्रॉपर्टी अभी बताई, पहली थी एस एस एस, दूसरी थी एस ए एस और तीसरी थी ए एस ए। तो देखो दो कोण यहाँ पे आ रहे हैं और इसके बीच में एस है, मतलब इसके बीच में भुजा है, तो दोनों कोण के बीच में कौन सी भुजा है, ये वाली। तो जब बी सी बराबर होगी ई एफ के, तभी ये सर्वांगसम होंगे, मतलब कौन सा हमारा आंसर होगा, ए वाला हमारा आंसर होगा। ठीक, तो इस प्रकार से इसको भी सॉल्व कर सकते हैं आप। देखो अगला क्वेश्चन क्या दिया है, दो त्रिभुजों के सर्वांगसम होने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा प्रतिबद्धता पर्याप्त नहीं है। तो पहले तो मैंने आपको बताया था मिनिमम प्रॉपर्टी है एस एस एस, दूसरी प्रॉपर्टी है एस ए एस और तीसरी प्रॉपर्टी है ए एस ए। तो ये तीनों अगर हैं तो मतलब वो सर्वांगसम होगा, और इन तीनों में से अगर कोई भी दूसरा अगर होगा तो वो सर्वांगसम नहीं होगा। तो एस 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 मतलब ये वाला हो सकता है, ए एस ए ये भी हो सकता है, और एस ए एस ये भी हो सकता है, मतलब ये वाला नहीं हो सकता। तो यही हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक, अब देखो अगला क्वेश्चन क्या दिया है, दी गई आकृति में बी सी का मध्य बिंदु एल है, जो बी सी है इसका मध्य बिंदु एल है, मतलब जितनी वैल्यू इसकी होगी उतनी ही वैल्यू इसकी होगी। आगे दिया है तथा एल एम परपेंडिकुलर है ए बी के, जो एल एम है वो परपेंडिकुलर है ए बी के, ठीक है। आगे दिया है एल एन परपेंडिकुलर है ए सी के, ये भी मुझे दिया है, तथा एल एम बराबर है एल एन, एल एम ये दोनों बराबर हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ पे इस प्रकार से लिख देता हूँ, ठीक। तो निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य होगा, A B A C, A B और ए सी कौन सा सही होगा ये मुझे निकालना है। तो देखो यहाँ पे आप देख रहे होंगे ये वाली भुजा इसके बराबर है, भुजा बी एल बराबर है एल सी के, जो दूसरी भुजा है एम एन वो बराबर है किसके, एल एन के। देखो ये कौन से TRIANGLE की बात हो रही है, यहाँ पे बी एम एल की बात हो रही है और यहाँ पे TRIANGLE एल एन सी की बात हो रही है। तो दो भुजाएं बराबर हैं और साथ में ये वाला कोण भी बराबर है, इसका मतलब ये वाली भुजा भी बराबर होगी। तो मैं यहाँ पे कह सकता हूँ कि जो बी एम एल, जो त्रिभुज बी एम एल है वो सर्वांगसम होगा त्रिभुज एल एन सी के। तो ये दोनों सर्वांगसम होगी तो ये वाला जो कोण है ये भी बराबर होगा इसके, मतलब जो कोण बी है वो बराबर हो जाएगा कोण सी के। तो अब कोण बराबर होगी तो इसके सामने वाली भुजा भी बराबर ही होगी, मतलब बी के सामने भुजा कौन सी है, ए सी है, तो ये बराबर होगी कोण सी, मतलब ए बी के बराबर हो जाएगी। तो ए बी बराबर हो जाएगा ए सी के। तो कौन सा हमारा आंसर होगा, ए वाला हमारा आंसर होगा। ठीक, अब देखो अगला क्वेश्चन क्या दिया है, दी गई आकृति में त्रिभुज ए बी सी में बी एल परपेंडिकुलर है ए सी के, जो कि मुझे यहाँ पे दिया है, तथा सी एम परपेंडिकुलर है ए बी के, ये मुझे यहाँ पे दिया है। अब दिया है कि बी एल की वैल्यू सी एम के बराबर है, बी एल बराबर सी एम, तो निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य होगा ये हमें निकालना है। तो देखो ये ये मुझे बराबर दिए हैं, तो अगर मैं सबसे पहले ये वाले TRIANGLE में देखूँ, त्रिभुज ए बी एल में और दूसरा त्रिभुज ए एम सी, ये वाले त्रिभुज में अगर मैं देखूं तो यहाँ पे देखो जो बी एल है वो बराबर है किसके, एम सी के। बी एल बराबर सी एम यहाँ पे दिया है तो एक भुजा मैंने ये बराबर कर दी। अब देखो ये 90 है तो ये भी 90 होगा और ये 90 है तो ये भी 90 होगा, यानी जो कोण इसमें ये कौन सा कोण होगा, इसमें कोण एल होगा, ठीक है, ए बी एल में कोण एल होगा, ये बराबर होगा किसके, कोण एम के। और साथ में ये आप देख रहे होंगे ये दोनों में उभयनिष्ठ है, ये कॉमन है, जो एंगल ए है वो दोनों में कॉमन है। मतलब अगर मैं ये वाले TRIANGLE में देखता हूँ यहाँ पे भी ए है और ये वाले TRIANGLE में देखता हूँ यहाँ पे भी ए है, तो यहाँ पे होगा ए और यहाँ पे भी होगा ए। तो इसका मतलब ये दोनों देखो एंगल, एंगल और साइड, दो एंगल बराबर हैं, एक साइड बराबर है, तो इससे मैं कह सकता हूँ कि ये सर्वांगसम होंगे। अब देखो मैंने इसमें आपको बताया था कि नेमिंग इंपॉर्टेंट होती है, तो अगर मैं इसमें देखूँ TRIANGLE, ये वाले त्रिभुज में देखना है मुझे ए बी एल में, तो जो ए है क्योंकि दोनों में कॉमन है तो यहाँ पे, यहाँ पे भी स्टार्टिंग में ए होना चाहिए, तो यहाँ पे ए हो गया। उसके बाद अगर मैं एम को देखता हूँ तो यहाँ पे एम होगा, इसमें एम नहीं, इसमें एल होगा और इसमें एम होगा, और इसमें लास्ट में बचा कौन सा, इसमें बी बचा, इसमें सी बचा, तो यहाँ पे होगा बी, यहाँ पे होगा सी। तो ए के साथ ए कहाँ पे है, ए के साथ ए यहाँ पे है, ठीक है। फिर बी के साथ सी कहाँ पे है, बी के साथ सी यहाँ पे है और एल के साथ एम यहाँ पे है, मतलब ये वाला हमारा आंसर होगा। वहीं अगर मैं इसको देखता हूँ, देखो ए के साथ तो ए है, बट बी के साथ मैंने क्या बोला, बी के साथ सी आना चाहिए, तो यहाँ पे बी के साथ तो एम आ रहा है, ये वाला नहीं होगा। इसमें ए के साथ सी आ रहा है, ये भी नहीं होगा। ए के साथ ई आ रहा है, मतलब ये भी नहीं होगा, तो ए वाला ही हमारा आंसर होगा, ठीक। तो इस प्रकार से इसको सॉल्व कर सकते हैं। ठीक इसी प्रकार से देखो अगला क्वेश्चन क्या दिया है, दी गई आकृति में ए ई बराबर डी बी के, ए ई बराबर डी बी के, मतलब ये दोनों बराबर हैं। आगे दिया है सी बी बराबर ए एफ, सी बी बराबर ई एफ के, तो ये भी बराबर हैं। तथा जो कोण ए बी सी है, कोण ए बी सी बराबर होगा कोण एफ ई डी, कोण एफ ई डी, ये दोनों भी बराबर हैं। तो निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य होगा ये हमें निकालना है। देखो मुझे अगर मैं त्रिभुज ई एफ डी में देखूं और त्रिभुज ए बी सी में देखूं, ए बी सी, तो इसमें मुझे दिया है कि जो ई एफ है वो बराबर है सी बी के, और जो कोण डी ई एफ है वो बराबर है किसके, कोण ए बी सी के, ठीक। और मुझे यहाँ से लेकर यहाँ तक मतलब जो ए ई है वो बराबर है बी डी के, तो ये इसमें कॉमन पॉइंट है। तो अगर मैं इसको पाँच मानता हूँ तो क्योंकि ये दोनों बराबर हैं तो ये भी पाँच होगा, और अगर मैं इसको छः मानता हूँ तो तब क्या हो जाएगा, देखो यहाँ पे अगर मैं पूरा ए बी निकालूँ तो वो किसके बराबर होगा, छः और पाँच, ग्यारह के बराबर होगा। वहीं पे अगर मैं इसमें ई डी निकालूँ तो वो कितना हो जाएगा, ई डी बराबर छः ये है पाँच है, तो ये भी ग्यारह हो जाएगा, यानी ये दोनों भुजाएं भी बराबर होगी। तो यहाँ पे देखो क्या क्या बराबर हो गया, एक तो ये भुजा बराबर होगी इसके, और दूसरी ये भुजा बराबर होगी इस वाली भुजा के, और साथ में ये वाले एंगल बराबर हैं, तो मैं ये कह सकता हूँ कि ये भी सर्वांगसम होंगे। कौन सी प्रॉपर्टी के द्वारा, एस ए एस के द्वारा, ठीक है। तो मतलब जो कोण ई है वो किसके बराबर है, कोण बी के बराबर है। तो ई के साथ में बी होना चाहिए। तो देखो कहाँ पे है, बी के साथ में ई यहाँ पे है, बाकी और बी के साथ में यहाँ पे डी है, मतलब ये नहीं हो सकता। बी के साथ में ई ये भी हो सकता है और बी के साथ में एफ ये भी नहीं हो सकता, मतलब इन दोनों में से कोई एक हो सकता है। और यहाँ पे देखो हमें क्या दिया है, ए ई बराबर है डी बी के, तो ए के साथ में किसका होना चाहिए, डी का होना चाहिए। तो ए के साथ में डी का किसका है, ये वाला, मतलब ए वाला हमारा आंसर होगा, ठीक। तो इस प्रकार से इसको सॉल्व कर सकते हैं। अब देखो अगला क्वेश्चन क्या दिया है, यदि किसी त्रिभुज के दो शीर्षों से विपरीत भुजाओं पर डाले गए लंब बराबर हों तो ऐसे त्रिभुज होगी। तो अगर मैं इस प्रकार से कोई त्रिभुज ए बी सी बनाता हूँ तो इसमें दिया है दो शीर्ष, तो कोई से भी ले लो, मान लीजिए पहला ये है दूसरा ये है, तो इस प्रकार से लंब डाल दिया, यहाँ पे 90 होगा, यहाँ से भी डाल दिया, यहाँ पे भी 90 होगा। तो अगर मैं इसको एम और एन मानता हूँ तो तब क्या होगा, देखो ये पिछले वाला क्वेश्चन ही मैंने आपको बताया था, ये वाला क्वेश्चन। तो इसमें क्या हो रहा था, जो ए बी की वैल्यू है वो ए सी के बराबर हो जाती है। तो यहाँ पे भी क्या होगा, जो ए बी की वैल्यू होगी वो ए सी के बराबर होगी, मतलब ये भुजा इस भुजा के बराबर होगी। तो किसी भी त्रिभुज में दो भुजाएं अगर बराबर हैं तो उसको क्या बोलते हैं, समद्विबाहु त्रिभुज, मतलब बी वाला हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक। अब देखो लास्ट वाला क्वेश्चन क्या दिया है, निम्नलिखित में से कौन सा सही है। तो पहला दिया है एक त्रिभुज में दो कोण समकोण हो सकते हैं। देखो अगर त्रिभुज को अगर मैं इस प्रकार से बनाता हूँ तो अंतःकोणों का योग 180 के बराबर होता है। दो समकोण हो गए, यानी ये 90 होगा, ये भी 90 होगा, तो दोनों का योग हो गया 180 के बराबर, मतलब ये तो जीरो हो जाएगा। तो त्रिभुज में तीसरा कोण जीरो तो नहीं हो सकता, मतलब ये वाला हमारा आंसर नहीं होगा। आगे दिया है एक त्रिभुज में दो कोण अधिक कोण हो सकते हैं। अधिक कोण मतलब अगर मैं 91 मानता हूँ, क्योंकि 90 से ज़्यादा होना चाहिए, तो ये भी 91 होगा। तो दोनों अगर मैंने 91 मान दिए तो ये तो एक सौ बयासी हो रहा है, जो कि पॉसिबल नहीं है, यानी ये वाला भी हमारा आंसर नहीं होगा। आगे दिया है एक त्रिभुज में दो न्यूनकोण हो सकते हैं। देखो ये वाला हमारा आंसर होगा, क्योंकि जो न्यूनकोण त्रिभुज होता है उसमें तीनों कोण 90 से छोटे होते हैं, तो ये वाला हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक, यानी सी वाला हमारा आंसर होगा, ठीक है। तो इस प्रकार से हम इसको भी सॉल्व कर सकते हैं। अब देखो इसके जो बाकी के क्वेश्चन है वो हम अगले वीडियो में कवर करेंगे। तो वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं आपसे इसके अगले पार्ट में, तब तक के लिए बाय बाय।